लेकिन उनको यूज़ कैसे किया जाए, है ना? तो अब पहले मैं तुम्हें इक्वेशंस का रिवीजन करा देता हूँ। तो देखो, एक इक्वेशन मैंने तुम्हें पढ़ाई थी ये वाली, v equal to U plus A T. एक मैंने पढ़ाई थी आपको ये वाली, s is equal to U T plus half A T square. एक मैंने आपको ये पढ़ाई थी v square equal to U square plus two A S. और मैंने आपको एक ये पढ़ाई थी डिस्प्लेसमेंट इन nth second, तो u plus A by two bracket में आता है टू एन माइनस वन। लेकिन याद रखना ये चारों इक्वेशन आप तभी यूज कर सकते हो जब आपका एक्सेलरेशन कांस्टेंट है। मतलब कब? जब आपका एक्सेलरेशन क्या है, कांस्टेंट एक्सेलरेशन, या फिर आप वर्ड यूज कर सकते हो यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन, है ना। मतलब अगर आपके एक्सेलरेशन की वैल्यू कांस्टेंट है तभी आप इसको यूज कर सकते हो, वरना आप यूज नहीं कर सकते। फिर एक और इक्वेशन याद है हमने पढ़ी थी कि v equal to d x upon d t, a equal to d v upon d t, और a का एक और फॉर्मूला क्या होता है, v d v upon d x। इन तीनों इक्वेशन की खास बात यह है कि आप इनको कभी भी यूज कर सकते हो, चाहे आपका एक्सेलरेशन कांस्टेंट है या आपका एक्सेलरेशन कांस्टेंट नहीं है। इन इक्वेशन को यूज करने में कोई दिक्कत नहीं है, आप कभी भी यूज कर सकते हो। दिक्कत किसकी है, इनकी। तो ये इक्वेशन एप्लीकेबल तभी है जब आपका एक्सेलरेशन क्या है, कांस्टेंट है। तो देखो हम इनके कुछ क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। तो जैसे एक क्वेश्चन मैं तुम्हें इसका सॉल्व करना सिखाता हूँ, एक बार तुम लोग ट्राई करना, फिर मैं फिर मैं इसको सॉल्व करना सिखाऊंगा। तो सॉल्व करो, आपको इस क्वेश्चन को सॉल्व करना है। तो क्वेश्चन ये है कि एक बंदा है, मान लो वो इधर की तरफ जा रहा है टेन मीटर पर सेकेंड से, किससे जा रहा है, टेन मीटर पर सेकेंड से, और बीस मीटर चलने के बाद यही सेम बंदा आगे की तरफ जा रहा है ट्वेंटी मीटर पर सेकेंड से। मतलब जब मैंने इसको टाइम इक्वल टू, मतलब जब मैंने शुरुआत में देखा तो ये टेन मीटर पर सेकेंड से जा रहा है, बीस मीटर चलने के बाद इसकी वेलोसिटी कितनी, ट्वेंटी मीटर पर सेकेंड। तो आपको मुझे बताना है फाइंड you कितना होगा, v कितना होगा, एक्सेलरेशन कितना होगा, इसको ए से लेके बी तक जाने में टाइम कितना लगा, टाइम कितना लगा वो आपको निकालना है, इसका डिस्प्लेसमेंट कितना है वो आपको निकालना है। मतलब इसमें काफी चीजें तो क्वेश्चन में दे रखी है, आपको सिर्फ आइडेंटिफाई करना है कि वो चीजें होगी क्या। इनमें से चेक करो, ट्राई कर सकते हो एक बार तुम सब लोग। इक्वेशंस ऑफ मोशन है तुम्हारे पास, तुम्हें सिर्फ ये पांचों चीजें मुझे निकाल के बतानी है। इतना ट्राई कर सकते हो, करो एक बार ट्राई करो, क्या आएगा आंसर तुम्हारा। सब लोग ट्राई करो, चेक करो कि ये एक बंदा है, ये उधर की तरफ जा रहा है टेन मीटर पर सेकेंड से, बीस मीटर चलने के बाद ये बंदा जा रहा है ट्वेंटी मीटर पर सेकेंड से, ठीक है। तो आपको बताना है कि यू कितना है, क्वेश्चन में देख के बताओ, क्या पता दे रखा हो तो खाली आपको आइडेंटिफाई करना है। चेक करो v कितना है, चेक करो इसका एक्सेलरेशन कितना है, चेक करो इसको कितना टाइम लगा, और चेक करो इसका डिस्प्लेसमेंट कितना है। डिस्प्लेसमेंट भी क्वेश्चन में दे रखा है।
देखो है क्या कि इक्वेशंस ऑफ मोशन के क्वेश्चन तुम्हें पक्का मिलेंगे, अपने कॉम्पिटिटिव एग्जाम से पक्का आता है, है ना। तो ऐसा नहीं कि अपन टफ टफ करके जा रहे हैं, है ना, अपने को बेसिक कंसेप्ट पता होने चाहिए। देखो कितना आएगा, u कितना दे रखा है 10 मीटर पर सेकेंड, v कितना दे रखा है 20 मीटर पर सेकेंड। एक चीज याद रखना, One Dimensional Motion में अगर वेलोसिटी उधर की तरफ है तो आपको पॉजिटिव लेनी है और पीछे की तरफ है तो आपको नेगेटिव लेनी है। ये कंसेप्ट आपको याद रखना है। U आ गया, v आ गया। देखो डिस्प्लेसमेंट कितना है, प्लस ट्वेंटी मीटर, क्योंकि डिस्प्लेसमेंट उधर की तरफ है तो प्लस ट्वेंटी, पीछे की तरफ होता है तो माइनस ट्वेंटी। तो u है, v है, s है, तो अब ये वाली इक्वेशन देखो, v square equal to u square plus two S. आपके पास v है, आपके पास u है, आपके पास 2 है, आपके पास s है। आपको क्या निकालना है, खाली एक्सेलरेशन निकाल लोगे और फिर इस वाली इक्वेशन में वैल्यू पुट करना, v equal to u plus A T में v है, u है, a आ जाएगा, पुट कर दोगे आपको t मिल जाएगा। कि तुम्हें समझ में आया कि तुम्हें कोई डाउट है? सब लोग सॉल्व कर लोगे इस क्वेश्चन को, कि डाउट है किसी को इसमें? कृत्वी क्लियर हुआ, डुमना बेटा क्लियर हुआ, जानवी कोई डाउट है, लुबेना, दुज भाई, सौम्या कोई डाउट है तो पूछो। सबको समझ में आया कि डाउट है कि नहीं सर यहाँ पे दिक्कत हो रही, कोई है ऐसा? साइन कन्वेंशन मत भूलना, है ना। साइन कन्वेंशन मतलब One Dimensional Motion में अगर कुछ भी चीज इधर है तो पॉजिटिव लेनी है, कुछ भी चीज इधर है तो नेगेटिव लेनी है। उसी तरीके से मान लो वन डी मोशन में आपका मोशन वाई डायरेक्शन में हो रहा है, तो जो भी ऊपर की तरफ पॉजिटिव लेना है, जो भी नीचे की तरफ है उसको आपको नेगेटिव लेना है। ये वाला कंसेप्ट मत भूलना, ठीक है। तो तुम सब लोग मुझे ये वाला क्वेश्चन सॉल्व करके बताओ। तो क्वेश्चन ये है कि ये एक बंदा है ए, ठीक है, और मान लो यहाँ पे एक और बंदा है, ये है बी, और मान लो कि ए और बी के बीच में सपोज करो 500 मीटर की दूरी है। कितने मीटर की दूरी है? 500 मीटर की दूरी है। मान लो ए इधर चलना चालू करता है 10 मीटर पर सेकेंड से, और मान लो बी इधर चलना चालू करता है 40 मीटर पर सेकेंड से। तो मेरा क्वेश्चन है, find time and position after which, after which they will meet. तो आपको बताना है कि कितने टाइम के बाद और किस पोजीशन पे दोनों मिलेंगे। जैसे मान लो ये आपका x equal to zero है, सपोज करो ये आपका x equal to five hundred है, तो आपको मुझे बताना है कि एक तो ये कितने टाइम के बाद मिलेंगे और किस पोजीशन पे मिलेंगे। ट्राई कर सकते हो, करो, ट्राई करो, सबको ट्राई करना है यार, प्लीज यार। क्या होगा जानवी इसका आंसर? लुबेना लगाओ दिमाग। सौम्या क्या होगा इसका आंसर? कृत्वी, द्युमना, द्विज भाई, क्या होगा? सोचो, कैसे करोगे इस क्वेश्चन को? देखो, ऐसे क्वेश्चन करने का तरीका क्या है? देखो, मान लो कि suppose, suppose they meet after time T, मान लो कि वो टी टाइम के बाद मिलते हैं। कितने टाइम के बाद? टी टाइम के बाद मिलते हैं। तो आप मुझे बताओ कि टी टाइम में आपका ए वाला बंदा कितना चलेगा? सोचो, आपके ए वाले बंदे का जो वेलोसिटी है वो कितना है? 10 मीटर पर सेकंड है। तो आप मुझे बताओ ए वाला बंदा कितना चलेगा? तो एस इज इक्वल टू क्या हो जाएगा? U T plus half A T square. तो चेक करो इसकी वेलोसिटी कितनी है? 10। आप मुझे बताओ कि टी टाइम में कितना चलेगा? तो 10 इंटू टी। और देखो ए वाला जो बंदा है उसकी वेलोसिटी कांस्टेंट है 10 मीटर पर सेकेंड, तो ना तो वेलोसिटी बढ़ रही है ना घट रही है, मतलब इसका एक्सेलरेशन क्या है? जीरो। तो ये कितना चलेगा? 10 इंटू टी। अब आप मुझे बताओ आपका जो बी वाला बंदा है वो कितना चलेगा? तो आप इसके लिए भी यही फॉर्मूला पुट करो, U T plus half A T square. तो ये कितना चलेगा? देखो इसकी वेलोसिटी कितनी? 40 इंटू टी, इसका एक्सेलरेशन भी जीरो क्योंकि इसकी वेलोसिटी कांस्टेंट है। तो ये कितना चला? 40 टी, ये कितना चला? 10 टी। और मान लो दोनों यहाँ पे आके मिले तो ये यहाँ तक पहुँच जाएगा, तो ये कितना चला? 10 टी। ये यहाँ तक पहुँच जाएगा तो ये कितना चला? 40 टी। और आप मुझे बताओ 10 टी प्लस 40 टी कितना होता है? ये होता है 50 टी। और मुझे इस क्वेश्चन को देख के बताओ ये 10 टी प्लस 40 टी किसके बराबर है? 500 के बराबर है, तो इक्वल टू 500। 0 से 0 गया, 5 से 10 गया, तो आपका टाइम कितना आया? 10 सेकेंड। तो ये दोनों कितनी देर के बाद मिलेंगे? 10 सेकंड के बाद। और आप मुझे बताओ पोजीशन क्या होगी? तो यहाँ पे टाइम को 10 पुट कर दो, 10 10 जा 100, तो ये कहाँ पहुँच जाएगा? 100 मीटर पे। तो मतलब ये कितना आ गया? 100, ये कितना पीछे आया? 400 पीछे आया। ऐसे करना है। लुबेना बेटा लास्ट क्लास में एब्सेंट थे लुबेना, है ना? तो एक बार आज की क्लास में आप एक काम करो, खाली फॉर्मूले यूज कैसे करते हो देखो, फिर इसकी रिकॉर्डिंग मैंने बना रखी है, मैं तेरे को फॉरवर्ड कर दूँगा।
सर
हाँ पूछो।
सर इन दोनों की वेलोसिटी पॉजिटिव ही होगी।
देख यहाँ पे हम ये क्वेश्चन बिना साइन कन्वेंशन के कर रहे हैं। बिना साइन कन्वेंशन मतलब मैंने क्या देखा कि टी सेकंड में ये तो आगे आया और टी सेकंड में ये पीछे आया, लेकिन मैंने इसको बिना साइन कन्वेंशन के किया, क्योंकि मुझे एक बात पता है कि ये जितना चला प्लस ये जितना चला वो 500 के बराबर है, तो इसलिए मैंने साइन कन्वेंशन फॉलो नहीं किया। तो कब साइन कन्वेंशन फॉलो करना है कब नहीं करना है ये भी तुम्हें प्रैक्टिस से पता पड़ेगा। जैसे ऐसे क्वेश्चन में जहाँ पे अपने को पता है कि यार ये कितना चला प्लस ये कितना चला वो 500 है, तो खाली अपन वैल्यू निकाल के ऐड करके सॉल्व कर लेंगे इसको।
Okay sir.
Doubt है किसी को इसमें तो पूछो। और तुम्हें समझ में आया कि डाउट है? सौम्या कोई डाउट है, कृत्वी कोई डाउट है, डुमना कोई डाउट है तो पूछो।
No sir.
Okay, तो ये वाला क्वेश्चन तुम लोग सॉल्व करो। तो क्वेश्चन ये है कि ये एक बंदा है ए, और मान लो ये इधर जा रहा है 40 मीटर पर सेकेंड से, और मान लो कि इस बंदे से 400 मीटर आगे एक और बंदा है, मान लो ये है बी, और मान लो ये जा रहा है 20 मीटर पर सेकेंड से। तो मेरा क्वेश्चन है फाइंड टाइम, मतलब कितने समय के बाद, after which A will catch B, A B को कैच कर लेगा। कैसे करोगे इस क्वेश्चन को? लगा सकते हो सब दिमाग कि नहीं लगा सकते हो? अच्छा, पहला क्वेश्चन तो यह है, क्या ए बी को पकड़ेगा? तुम क्वेश्चन देख के बताओ। देखो ए तेज चल रहा है 40 मीटर पर सेकंड से, बी धीरे चल रहा है 20 मीटर पर सेकंड से। तो मेरा पहला क्वेश्चन है क्या ए बी को पकड़ पाएगा? देखो यार दिमाग तो ये बोलता है पकड़ पाएगा, क्योंकि ए तेज आ रहा है बी धीरे जा रहा है। तो मान लो अभी इनके बीच में दूरी है 400 मीटर, ए आ रहा है 40 मीटर पर सेकंड से, बी जा रहा है 20 मीटर पर सेकंड से। तो मेरा क्वेश्चन है कि कितने टाइम के बाद ए बी को पकड़ लेगा? कैसे करोगे इस क्वेश्चन को? लगाओ दिमाग सब, लगाओ द्विज भाई, लगाओ जानवी, करो लुबेना। आसान क्वेश्चन है बेटा लुबेना, कोई हाईफाई क्वेश्चन नहीं, ट्राई करो। सौम्या ट्राई करो इस क्वेश्चन को, क्या आ रहा है इसका आंसर? कृत्वी, डुमना जल्दी करो। आ गया आंसर तुम्हारा कि नहीं आया?
करेक्ट जानवी। आठ सेकंड नहीं दिस, आठ सेकंड नहीं आएगा। कितना आ रहा है सौम्य बेटा, कितना आ रहा है कृत्वी, कितना आ रहा है, ट्राई करो। देखो सेम यहाँ पे भी आपको यही एज्यूम करना है कि suppose A will catch B after time T, मान लो ए बी को टी टाइम के बाद पकड़ता है, तो आप मुझे बताओ आपका जो ए वाला बंदा है वो टी सेकंड में कितना चलेगा। देखो इसकी वेलोसिटी कितनी है, फोर्टी टी, तो अगर तुम U T plus half A T square लगाओगे तो ए तो जीरो है, तो ए वाला बंदा टी टाइम में कितना आगे आ जाएगा, फोर्टी टी आगे आ जाएगा। और जो बी वाला बंदा था जो यहाँ पे था उसकी वेलोसिटी कितनी थी, ट्वेंटी, तो वो टी टाइम में कितना आगे आ जाएगा, ट्वेंटी टी आगे आ जाएगा। और मान लो यहाँ पे ए ने बी को पकड़ लिया और अपने को ये डिस्टेंस कितनी दे रखी है, चार सौ मीटर दे रखी है, तो तुम ध्यान से देखो अपन ये इक्वेशन बना सकते हैं कि forty T equal to twenty T plus four hundred, तो ट्वेंटी टी किसके बराबर आ जाएगा, फोर हंड्रेड के, जीरो से जीरो गया तो आपका टाइम कितना आया, ट्वेंटी सेकेंड आया। आया समझ में कि तुम लोगों को इसमें डाउट है? डाउट है तो तुम अब मुझसे पूछ सकते हो। डाउट है जुमना, कोई डाउट है बेटा कृति कि तुम्हें क्लियर हो गया मैंने कैसे किया है क्वेश्चन? ओके, तो मुझे ये वाला क्वेश्चन सॉल्व करके बताओ। सपोज करो क्वेश्चन है ये, सॉल्व। मान लो आपके लिए क्वेश्चन है ये कि आपके पास एक बंदा है ए, ये इधर जा रहा है टेन मीटर पर सेकेंड से, और मान लो इसका एक्सेलरेशन है टू मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, और मान लो इसी बंदे से सौ मीटर आगे एक और बंदा है, और मान लो वो जा रहा है टेन मीटर पर सेकेंड से, मतलब इस बी वाले बंदे का कोई एक्सेलरेशन नहीं है, लेकिन ए वाला जो बंदा है ध्यान से देखो इसका एक्सेलरेशन है, मतलब इसकी वेलोसिटी बढ़ती जाएगी, तो एक बात तो पक्का है कि ए बी को पकड़ लेगा। तो मेरा क्वेश्चन है same, find time after which, find time after which A will catch B. A B को पकड़ लेगा। ट्राई कर सकते हो, क्या आएगा इसका आंसर? करो, लगाओ दिमाग, कैसे करोगे इसको? ट्राई करो, कैसे करोगे इस क्वेश्चन को? ए यहाँ पे है, बी से 100 मीटर पीछे की तरफ, ए जा रहा है 10 मीटर पर सेकेंड से, ए का एक्सेलरेशन है 2 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, बी जा रहा है 10 मीटर पर सेकेंड से, बी का कोई एक्सेलरेशन नहीं है, मतलब बी की वेलोसिटी कांस्टेंट है। इन दोनों के बीच में 100 मीटर की दूरी है। तो मेरा क्वेश्चन है कि बताओ कितनी देर के बाद ए बी को पकड़ लेगा? कैसे करोगे इस क्वेश्चन को यार? द्वेष कैसे करोगे? चेक करो। देखो ऐसे क्वेश्चन जब भी आते हैं ना, आपको एज्यूम करना पड़ेगा कि मान लो कि कितने टाइम के बाद पकड़ा, सपोज टी टाइम के बाद पकड़ा, तो आप चेक करके बताओ कि टी टाइम में आपका बी वाला बंदा कितना आगे आया होगा। चेक करना वो कितना आगे आएगा, टेन टी, मान लो यहाँ तक पहुंचेगा, क्योंकि एस इज इक्वल टू क्या होता है, एस इज होता है U T plus half A T square. तो आपका बी वाला बंदा यू कितना है टेन, टाइम कितना है टी, इसका एक्सेलरेशन तो जीरो टेन टी। उसी टाइम में चेक करो आपका ए वाला बंदा कितना चला, तो आपका ए वाला बंदा कितना चलेगा, फॉर्मूला पुट करो U T plus half A T square. तो यू कितना है ten T plus half acceleration कितना है two into T square, two से टू गया तो ये कितना आ जाएगा ten T plus T square. तो आपका ए वाला बंदा कितना चला ten T plus T square, यही चला। और ध्यान से देखो ten T plus T square को अपन किसके बराबर लिख सकते हैं, ten T plus four hundred plus hundred. ताकि इक्वेशन क्या बनेगी, ten T plus T square equal to T square, sorry equal to ten T plus hundred. तो आपका टेन टी से टेन टी तो गया, आपका टाइम कितना आ जाएगा, दस सेकंड आ जाएगा। ये आ गया आपका आंसर। सौम्या कोई डाउट है बेटा तुम्हें बोलना पड़ेगा, पृथ्वी तुम्हें डाउट है तो तुम्हें बोलना पड़ेगा कि नहीं सर नहीं समझ में आया, और डाउट नहीं है तो मुझे बता दो कि सर क्लियर हो गया, क्योंकि यार तुम लोग दिख नहीं रहे हो तो मैं को कैसे पता पड़ेगा कि तुम्हें समझ में आया कि नहीं आया।
द्विज,
तो
कोई डाउट तो पूछो इसमें यार।
Sir ten t plus t square के बाद क्या करा?
देख ए कितना चला, ten t plus t square चला, और देख बी कितना चला, टेन टी चला, है ना। लेकिन ध्यान से देख, ऊपर वाली डिस्टेंस है ten t plus t square, और नीचे ध्यान से देख, ये तो हंड्रेड है यहाँ से लेके यहाँ तक, और ये टेन टी है, तो टेन टी प्लस हंड्रेड किसके बराबर है, ten t plus t square के। तो टेन टी से टेन टी कैंसिल हो गया, टी स्क्वायर हंड्रेड है तो टी कितना आया, दस सेकंड आया। Any doubt?
No sir.
ठीक है यार, एक क्वेश्चन तुम लोग करो अब। क्वेश्चन ये है, ठीक है, सपोज करो कि ये एक बंदा है ए, ठीक है, और ये यहाँ पे बैठा हुआ है, मतलब चल नहीं रहा है, ये अपनी जगह पे बैठा हुआ है। मान लो इधर से एक बंदा आ रहा है बी, और मान लो कि ये चोर है। क्या है चोर? मान लो बी आ रहा है आपका ट्वेंटी मीटर पर सेकेंड से, ठीक है, बी किससे आ रहा है, ट्वेंटी मीटर पर सेकेंड से। बी आया, बी ने ए का पर्स चोरी किया और बी भाग गया। क्या किया? बी आया, बी ने ए का पर्स चोरी किया और भाग गया ट्वेंटी मीटर पर सेकेंड से, मतलब बी का कोई एक्सेलरेशन नहीं है, भाग गया ट्वेंटी मीटर पर सेकेंड से। तो क्वेश्चन ये है, what will be the, what will be the acceleration of A? देखो ए तो पहले बैठा हुआ था, तो ए अगर बी को पकड़ेगा तो ए को अपनी वेलोसिटी बढ़ानी पड़ेगी, क्योंकि ए तो पहले बैठा था, बैठे बैठे तो पकड़ नहीं सकता। तो what will be the acceleration of A so that A will catch B in five seconds? तो आपको बताना है कि ए का क्या एक्सेलरेशन हो कि वो बी को पाँच सेकंड के अंदर पकड़ ले। तुम सबको क्वेश्चन में कोई डाउट है तो तुम पूछो, और क्वेश्चन में नहीं डाउट है तो सॉल्व करने का ट्राई करो। क्वेश्चन ये है कि आपका जो ए वाला बंदा है वो अपनी जगह पे बैठा हुआ है, मतलब अभी रेस्ट पे है ए वाला बंदा। जो बी वाला बंदा है वो ट्वेंटी मीटर पर सेकंड से आ रहा है, बी ने ए का पर्स चुराया, भाग गया, और बी की पहले भी वेलोसिटी ट्वेंटी मीटर पर सेकंड थी, बाद में भी ट्वेंटी मीटर पर सेकंड है, मतलब पर्स चुराने के पहले भी, पर्स चुराने के बाद भी। तो आपको बताना है कि जैसे ही बी का पर्स, ए का पर्स चोरी हुआ तो ए का क्या एक्सेलरेशन हो कि पाँच सेकंड के अंदर वो बी को पकड़ ले। कैसे करोगे इस क्वेश्चन को?
सौम्या करो, ट्राई करो। कृत्वी, लुबेना, द्विज, ड्यूमना, ट्राई करो। मैं तुमसे सबसे आंसर एक्सपेक्ट कर रहा हूँ यार, करो ट्राई करो, क्या होगा इसका आंसर। और कहीं पे तुम्हें लगता है कि नहीं सर नहीं समझ में आ रहा है, स्पीक अप, है ना, तो पूछो कि नहीं सर यहाँ पे हमें समझ में नहीं आया, ताकि I help you out यार। क्योंकि जब हम One Dimensional Motion पढ़ेंगे तो वन डी क्लियर होना बहुत जरूरी है, उसके बिना अपन टू डी नहीं पढ़ सकते। कैसे करोगे इसको? हाँ कैसे करोगे? What will be the answer? देखो अब आपको क्वेश्चन में टाइम दे रखा है, तो what will be the acceleration of A so that A will catch B in 5 second. Check करो कि बी 5 सेकंड में कितना चलेगा। तो मान लो बी 5 सेकंड में यहाँ पहुँच गया, तो बी कितना चलेगा चेक करो। तो U T plus half A T square, तो ये कितना है, यू कितना है 20, टाइम कितना है 5, 25 जा कितना होता है 100 मीटर, तो आपका बी यहाँ पहुँच जाएगा। अब आप चेक करो, सपोज करो कि ए का एक्सेलरेशन ए, तो आप मुझे बताओ ए कितना चलेगा 5 सेकंड में, तो फॉर्मूला वही आएगा, distance travelled by A will be U T plus half A T square. लेकिन अपना जो ए वाला बंदा है वो तो पहले रेस्ट पे था, तो यू तो जीरो हो जाएगा, तो हाफ इंटू ए और टाइम का स्क्वायर, तो ये कितना आ जाएगा 5 का स्क्वायर, तो ये कितना आ जाएगा twenty five A upon two. लेकिन ध्यान से देखो, अगर ए ने बी को यहाँ पे पकड़ा है तो जितना ए चला उतना ही बी चला, तो twenty five A upon two किसके बराबर रख दो, 100 के बराबर रख दो। तो ये कितना आ जाएगा तुम्हारा, चेक करो, ट्वेंटी फाइव फोर जा हंड्रेड, तो एक्सेलरेशन कितना आ जाएगा 8 मीटर अपॉन सेकंड स्क्वायर। तुम लोगों को समझ में आया कि सब हवा में जा रहा है? पृथ्वी देखो क्लियर हो रहा है, ड्यूमना क्लियर हो रहा है, द्विज की नहीं क्लियर हो रहा है?
Sir twenty five A by two निकालने के बाद मैं क्या किया?
देख ध्यान से देख, मान ले कि यहाँ पे ए ने बी को पकड़ा इस जगह, तो चेक कर ए कितना चला 25 ए बाई टू, और चोरी करने के बाद बी कितना चला 100। तो अगर ए ने बी को यहाँ पे पकड़ लिया तो दोनों ने बराबर ही डिस्टेंस ट्रैवल करी, तो मैंने इन दोनों को बराबर कर दिया 25 ए बाई टू और 100 को।
Okay sir.
आया समझ में कि नहीं समझ में आया? देखो यहाँ पे मैं तुम्हें ये नहीं क्वेश्चन रटवा नहीं रहा हूँ, ऐसे तो पता है मैं इनफाइनाइट नंबर ऑफ क्वेश्चन बना सकता हूँ, तुम्हें चीज समझनी है कि हमें करना कैसे यार, है ना। तुम समझ रहे हो इस चीज को? देखो मैं तुम, क्योंकि तुम हर साल जब तुम जेईई नीट का पेपर देखोगे ना हर साल, तो तुम्हें इसका एक अलग ही वेरायटी का क्वेश्चन दिखता है हर साल। कभी ऐसा नहीं लगता कि यार यार ये कंसेप्ट तो पहले आ चुका है। तो वो करने के लिए अपने को कंसेप्ट तो क्लियर करना पड़ेगा ना। तो जैसे अपन एक क्वेश्चन और सॉल्व करते हैं।
हाँ।
हाँ पूछो।
सर ये बी ने इक्वल डिस्टेंस कैसे ट्रैवल किया ए से? वो तो ऑलरेडी पीछे से भाग रहा था ना।
हाँ तो जैसे मान ले कि मैं तुझे ये वाला क्वेश्चन पूछूँ कि सपोज करो कि वन सेकेंड, हाँ सपोज करो कि ये आप हो, मान लो ये आपका घर है, ठीक है, मान लो कोई चोर आया आपके घर पे चोरी करके भाग गया, और आप घर से निकले, आपने जाके चोर को यहाँ पे पकड़ लिया, तो आप मुझे बताओ क्या आप चोरी करने के बाद आपने और चोर ने बराबर डिस्टेंस कवर करी कि नहीं करी?
Yes sir.
तो बस यही तो किया मैंने,
ओके।
ठीक है। ये वाला क्वेश्चन तुम लोग ट्राई करो। देखो क्वेश्चन ये है कि ये एक बंदा है ए, मान लो ये बंदा उधर जा रहा है 20 मीटर पर सेकंड से, ठीक है, और मान लो इसका एक्सेलरेशन है 2 मीटर पर सेकंड स्क्वायर, और इससे आगे 500 मीटर की दूरी पे एक और बंदा है बी, और मान लो ये बंदा जा रहा है आपका 10 मीटर पर सेकंड से, और इसका एक्सेलरेशन है 1 मीटर पर सेकंड स्क्वायर। तो मेरा क्वेश्चन है find time after which A will catch B. तो आपको बताएँ कि कितने समय के बाद ए बी को पकड़ लेगा, है ना। करो, ट्राई करो, तुम सब पेन उठाओ, फॉर्मूला में तुम्हें पता ही है कि S is equal to U T plus half A T square. कैसे करोगे क्वेश्चन, लगाओ दिमाग, करो, ट्राई करो।
कैसे करोगे? कितने टाइम के बाद ए बी को पकड़ लेगा? देखो ए बी को पकड़ेगा तो पक्का, क्योंकि ए का एक्सेलरेशन है दो मीटर पर सेकंड स्क्वायर, बी का एक्सेलरेशन कम है, तो ए की वेलोसिटी बढ़ती जाएगी बढ़ती जाएगी, बी की तो धीरे धीरे बढ़ेगी, तो ए बी को पकड़ेगा तो पक्का। चेक करो कितने टाइम के बाद पकड़ेगा। मान लो कि बी यहाँ पे है, मान लो ए यहाँ पे है। ऐसे क्वेश्चन में अपन क्या एज्यूम करते हैं, सपोज करो टी टाइम में पकड़ा, तो मान लो इस जगह पकड़ा, तो बी कितना चलेगा, बी यहाँ से यहाँ जाएगा, तो मान लो ये डिस्प्लेसमेंट ऑफ बी, तो आपका ए यहाँ से यहाँ पे आ जाएगा, और ये डिस्टेंस कितना दे रखा है आपको, 500 मीटर दे रखा है, और नीचे है डिस्प्लेसमेंट ऑफ ए। चेक करो क्या इक्वेशन बनेगी यहाँ पे, ये U T plus half A T square तो लिख सकते हैं twenty T plus half into two into T square, और डिस्प्लेसमेंट ऑफ बी कितना आ जाएगा, U T plus half A T square, तो ten T plus half into one into T square. तो इक्वेशन क्या बनेगी, ध्यान से देखो, S A equal to S B plus five hundred. तुम्हारी क्वाड्रेटिक इक्वेशन बनेगी, फिर तुम्हें क्वाड्रेटिक सॉल्व करनी पड़ेगी, तुम्हारा आंसर आ जाएगा, है ना। अब पूछो तुम्हें इसमें कोई डाउट है तो पूछो, वरना मैं अगले तरीके के क्वेश्चन पे जा रहा हूँ। इसमें कोई डाउट है तो तुम क्लियर कर सकते हो।
सर ये वाला अच्छे से समझ में नहीं आया।
देख द्विज, मेरा क्वेश्चन ये है कि ये तेरा ए वाला बंदा है, ये बी वाला बंदा है। ए इधर जा रहा है ट्वेंटी मीटर पर सेकेंड से, ए का एक्सेलरेशन है two metre per second square. B उधर जा रहा है टेन मीटर पर सेकेंड से, बी का एक्सेलरेशन है वन मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, और ए और बी के बीच में कितनी दूरी है, 500 मीटर की दूरी है। तो मेरा क्वेश्चन है कि ए बी को कितनी देर के बाद पकड़ेगा। तो मान ले कि ए ने बी को यहाँ पे पकड़ा, तो मुझे देख के बता बी यहाँ से यहाँ पे आ जाएगा, तो बी कितना चलेगा, डिस्टेंस ट्रेवल बाय बी कितना होगा, U T plus half A T square. देख बी की इनिशियल वेलोसिटी कितनी है टेन, और बी का एक्सेलरेशन कितना है वन। और चेक कर एक ए कितना चलेगा टी टाइम में, तो ए कितना चलेगा, देख U T plus half A T square, तो ए की इनिशियल वेलोसिटी ट्वेंटी, तो twenty T plus half into, देख ए का एक्सेलरेशन कितना है टू टू टी स्क्वायर। और ध्यान से देख, इस डायग्राम को ध्यान से देख, तो ए यहाँ से यहाँ गया तो डिस्टेंस ट्रेवल्ड बाय ए कितना है एस ए, और बी यहाँ से यहाँ गया तो ये है एस बी, और ये डिस्टेंस कितनी है 500। तो अपन लिख सकते हैं 500 plus S B equal to S A. तो ये आपका यहाँ पे तुम्हें दोनों वैल्यू पुट करनी है, सॉल्व करना है, आपको आंसर मिल जाएगा। अब भी कोई डाउट है इसमें तो पूछो यार।
ओके सर।
ओके, कोई डाउट नहीं है तो नेक्स्ट टॉपिक लिखो अपनी कॉपी में, मैं वापस आऊँगा तुम्हें, है ना। आज मैं तुम्हें कोई क्वेश्चंस भेजता हूँ, है ना, मुझे अपने आप पता पड़ेगा कि तुम्हें कितना क्लियर हो रहा है कितना नहीं हो रहा है, है ना। टॉपिक लिखो, नेक्स्ट टॉपिक लिखो अपनी कॉपी में, relative velocity in, relative velocity in One dimension. तो One Dimensional Motion में रिलेटिव वेलोसिटी कैसे निकालते हैं? तो सबसे पहले तो रिलेटिव वेलोसिटी का मतलब क्या होता है, like what do we mean by relative velocity. तो देखो तुम समझना इसका मतलब क्या होता है। सपोज करो कि ये एक बंदा है और मान लो कि ये एक दीवार है, मान लो वॉल, और मान लो ये एक बंदा है ए, मान लो ये तुम हो, ये जो ए वाला बंदा है मान लो तुम हो। तुम लोगों ने कभी किसी दीवार की तरफ मूव किया हो तो मान लो कि तुम दीवार की तरफ जा रहे हो और तुम ध्यान से दीवार को देखना, अगर मान लो तुम जमीन को नहीं देख रहे हो तो तुम्हें ऐसा लगेगा कि दीवार तुम्हारी तरफ आ रही है। तुम कभी ऐसा महसूस करके देखना कि मान लो कि तुम दीवार की तरफ जा रहे हो, तुम आसपास मत देखना, खाली दीवार पे कंसंट्रेट करना और दीवार की तरफ जाना, तो तुम्हें लगेगा कि दीवार तुम्हारी तरफ आ रही है। तो यहाँ पे जो दीवार की वेलोसिटी तुम देख रहे हो ना, ये होती है रिलेटिव वेलोसिटी। तो रिलेटिव वेलोसिटी का मतलब होता है कि when velocity of one object is calculated, when velocity of one object is calculated with respect to another object, when velocity of one object is calculated with respect to another object, it is called as, it is called as relative velocity. तो इस वेलोसिटी को हम बोलते हैं रिलेटिव वेलोसिटी। तो जब एक ऑब्जेक्ट की वेलोसिटी कोई दूसरा ऑब्जेक्ट निकालता है, जैसे मान लो कि ये तुम हो और मान लो ये तुम्हारा फ्रेंड है, ठीक है, तुम भी चल रहे हो, तुम्हारा फ्रेंड भी चल रहा है, तो एक तो तुम्हारे फ्रेंड की खुद की वेलोसिटी है, ठीक है, तो एक मान लो तुम अपने फ्रेंड को देख रहे हो, तो तुम्हारे हिसाब से तुम्हारी फ्रेंड की क्या वेलोसिटी है, इसको बोलते हैं हम रिलेटिव वेलोसिटी। तो रिलेटिव वेलोसिटी का मतलब है कि किसी ऑब्जेक्ट की वेलोसिटी कोई और अगर निकालता है तो उसको बोलते हैं रिलेटिव वेलोसिटी। तो टॉपिक है relative velocity in one dimension. और रिलेटिव वेलोसिटी का मतलब क्या होता है कि when velocity of one object is calculated with respect to another object, मतलब एक ऑब्जेक्ट दूसरे ऑब्जेक्ट की वेलोसिटी निकाल रहा है, तो इसको अपन बोलते हैं रिलेटिव वेलोसिटी। तो it is called as relative velocity. लिख लो अपनी कॉपी में, ठीक है। तो जैसे अब इसका मतलब तुम समझना, जैसे अगर मैं लिखता हूँ वी ए बी, तो वी ए बी का मतलब होता है कि velocity of A मतलब ए की velocity with respect to with respect to B तो वीएबी का मतलब है वीएबी का मतलब है कि बी ए को देख रहा है। बी क्या कर रहा है? बी ए को देख रहा है। मतलब बी ए को देख रहा है। यही मान लो कि तुम्हें एग्ज़ाम में मिले कि बताओ वीबीए कितना होगा? तो वीबीए का मतलब होता है velocity of B with respect to A इसका मतलब है ए बी को देख रहा है। तो वीएबी का मतलब है बी ए को देख रहा है वीबीए का मतलब है ए बी को देख रहा है। तो वीएबी लिखा हो, जैसे मान लो खाली वीए लिखा है मतलब वेलोसिटी ऑफ़ ए खाली वीबी लिखा है मतलब वेलोसिटी ऑफ़ बी लेकिन अगर वीएबी लिखा है तो वीएबी का मतलब होता है कि velocity of A with respect to B मतलब बी ए को देख रहा है। और वीबीए का मतलब है कि velocity of B with respect to A मतलब ए बी को देख रहा है। है ना? तो लिख लो अपनी कॉपी में। और याद रखना वीएबी का फॉर्मूला होता है वीए माइनस वीबी ऊपर ये जो एरो बना है, इसका मतलब है कि वेलोसिटी वेक्टर क्वांटिटी है और वीबीए का मतलब होता है वीबी माइनस वीए लिख लो अपनी कॉपी दोनों फॉर्मूले लिख लो इसको। और इसमें कोई डाउट है तो तुम मुझसे पूछ सकते हो। यहाँ पे रिलेटिव वेलोसिटी का मतलब है एक ऑब्जेक्ट अगर किसी दूसरे ऑब्जेक्ट की वेलोसिटी निकाल रहा है तो ऐसी वेलोसिटीज को हम बोलते हैं रिलेटिव वेलोसिटी तो वीएबी का मतलब है बी ए को देख रहा है वीबीए का मतलब है ए बी को देख रहा है है ना? लिख लो अपनी कॉपी में इसको। ठीक है? जैसे मान लो कि मैं तुम्हें ये वाला क्वेश्चन पूछूँ। सपोज़ करूँ कि ये एक बंदा है। मान लो ये इधर की तरफ़ जा रहा है टेन मीटर पर सेकेंड से, और मान लो कि ये एक और बंदा है। मान लो कि इधर की तरफ़ आ रहा है ट्वेंटी मीटर पर सेकेंड से, और ये बी है, ये ए है। मेरा क्वेश्चन है find velocity of A with respect to B मतलब बी ए को दिख रहा है। तो velocity of A with respect to B B A को देख रहा है तो अपन लिखेंगे ए बी ए बी का मतलब क्या होता है? बी ए को देख रहा है। तो याद है वी ए बी क्या होता है? वी ए बी का मतलब होता है V A minus V B अब तुम मुझे ध्यान से देख के बताओ वी ए कितना हो जाएगा? Plus ten metre per second हो जाएगा, क्योंकि जो उधर की तरफ़ है पॉजिटिव और आप मुझे देख के बताओ वी बी कितना हो जाएगा? Minus twenty metre per second हो जाएगा, क्योंकि बी पीछे की तरफ़ आ रहा है। तो पुट करो V A minus V B तो वी ए कितना है टेन we B कितना है माइनस ट्वेंटी तो ये जाएगा टेन प्लस ट्वेंटी तो कितना आया? थर्टी मीटर पर सेकेंड तो ये आ गया आपका V A B velocity of A with respect to B तो बी अगर ए को देख रहा है तो ए की वेलोसिटी कितनी है? तो बी अगर ए को देख रहा है तो बी को लग रहा है कि यार ए इधर की तरफ़ आ रहा है थर्टी मीटर पर सेकेंड से।
और मैंने इधर की तरफ़ क्यों बोला? क्योंकि ध्यान से देखो ये प्लस थर्टी आया तो प्लस मतलब इधर की तरफ़। अगर ये अगर माइनस थर्टी आता तो इसका मतलब बी बी को लग रहा है कि ए पीछे की तरफ़ जा रहा है थर्टी मीटर पर सेकेंड से। है ना? किसी को इस क्वेश्चन में कोई डाउट है तो आप पूछ सकते हो।
सर
सर
हाँ पूछो।
सर हमें ये कैसे पता चलेगा कि हमें वी ए बी लेना है या वी बी ए लेना है?
या यही तो यही तो मेन चीज़ है यहाँ पे। देखो क्वेश्चन पढ़ना पड़ेगा। देखो मैंने लिखा हुआ है find velocity of A with respect to B इसका मतलब है बी ए को देख रहा है। मतलब मुझे ए की वेलोसिटी निकालनी है बी के रेस्पेक्ट में। तो तुझे ये क्वेश्चन पढ़ के तुझे समझ में आएगा। अगर ये माने लिखा होता कि velocity of B with respect to A तो अपन वी बी ए निकालते। ठीक है, जैसे मान लो कि मैं तुम्हें ये वाला क्वेश्चन पूछूँ।
सर
किसे हाँ पूछो।
सर इसमें आपने साइन कन्वेंशन क्यों यूज किया? तो उस लास्ट
क्योंकि यहाँ पे अपन रिलेटिव वेलोसिटी निकाल रहे हैं ना बेटा।
ओके
अगर ए इधर आ रहा है या ए उधर जा रहा है, इससे तो बहुत फ़र्क पड़ेगा ना। जैसे मान लो कि एक तुम हो, एक तुम्हारा फ्रेंड है, तुम इधर जा रहे हो या उधर जा रहे हो, इससे तो तुम्हारी वेलोसिटी पे बहुत फ़र्क पड़ेगा। क्योंकि अगर तुम ऐसे जा रहे हो मतलब तुम फ्रेंड से दूर जा रहे हो, अगर ऐसे जा रहे हो मतलब तुम उसके पास जा रहे हो, तो रिलेटिव वेलोसिटी निकालते वक्त तो तुम्हें साइन कन्वेंशन लगाना पड़ेगा।
ओके सर
जैसे मान लो कि मैं ये वाला क्वेश्चन पूछूँ, सपोज़ करो ये ए है, मान लो ये इधर की तरफ़ जा रहा है ट्वेंटी मीटर पर सेकेंड से, मान लो ये बी है, ये भी इधर की तरफ़ जा रहा है ट्वेंटी मीटर पर सेकेंड से, और मान लो ये सी है, और मान लो ये इधर की तरफ़ आ रहा है ट्वेंटी मीटर पर सेकेंड से, तो आप मुझे बताओ कि वी ए बी कितना होगा, आप मुझे बताओ कि वी बी सी कितना होगा। ट्राई करो क्या आएगा इसका आंसर, कितना होगा वी ए बी और वी बी सी। एक तो फॉर्मूला बहुत आसान है इसका याद रखना, वी ए बी तो बेस्ट है V A minus V B, V B C तो it will be V B minus V C, बात खत्म। अब यार तुम्हें साइन कन्वेंशन से बताना है कि V A V B V C है कितना, तो कितना है वी ए चेक करो, कितना है वी बी चेक करो, और कितना है वी सी चेक करो। उधर की तरफ है ट्वेंटी तो प्लस ट्वेंटी, उधर की तरफ है ट्वेंटी तो प्लस ट्वेंटी, पीछे की तरफ है तो माइनस ट्वेंटी, तो यहाँ पे कितना आ जाएगा ट्वेंटी माइनस ट्वेंटी, तो ये कितना हो जाएगा जीरो, और ये कितना आ जाएगा ट्वेंटी माइनस माइनस ट्वेंटी, तो ये कितना आ जाएगा वी बी सी, ये हो जाएगा फोर्टी मीटर पर सेकेंड। आया तुम्हें समझ में कि इसमें डाउट है यार?
क्लियर हो गया सबको टॉपिक नेक्स्ट क्लास में मैं रिलेटिव वेलोसिटी कंटिन्यू करूँगा। आज मैं तुम्हें, आज जो मैंने क्लास के शुरू में क्वेश्चन कराया था, वैसे क्वेश्चन भेज रहा हूँ। कुछ भेज रहा हूँ पास्ट ईयर क्वेश्चन है जेई और नीट के। तुम्हें वो ट्राई करने, ताकि तुम्हें पता तो पड़े कि तुम्हें चीज़ समझ में आ रही कि नहीं आ रही है। है ना? क्योंकि वन डी बहुत जल्दी खत्म होने वाला है, फिर टू डी और वेक्टर अलजेब्रा आएगा। है ना? कोई डाउट है तो पूछो यार।